ऐसा तो क्या होता है कि लोग औस्टिच के अंडे का ओमलेट नहीं बना पाते वही मुर्गी के अंडे का ओमलेट तो बड़ी आसानी से बन जाता है दरसल जो मुर्गी के अंडे का ओमलेट लोग खाते हैं उस अंडे का वजन 50 से 60 ग्राम होता है जबके ostrich के अंडे का वजन लगभग देल से 2 किलो तक होता है मुर्गी के अंडे को फोलने के लाखो तरीके हैं वहीं दूसरी तरफ ostrich के अंडे फोलने के लिए हतोले की जरूरत पड़ती है क्यूंकि ostrich का अंडा बहुत मजबूत होता है ऐसे में इस अंडे से अगर आपको कुछ बनाना है तो सबसे पहले आपको अंडे को फोलना होगा वैसे क्या आपने कभी रियल लाइफ में शेर को देखा है कमेंट करके जरूर बताना